नमस्कार दोस्तों विद्युद अध्याई की इस दूसरी कक्षा में आप सबका स्वागत है मुझे पूरी उमीद है कि आपने विद्युद अध्याई के पहले विडियो को अच्छे तरीके से देख लिया होगा उस विडियो में हमने ओम के नियम तक की चाचा की थी जबकि इस विडियो में हम उसके आगे की चीजों को देखेंगे तो आईए शुरू करते हैं उन चीजों को समझ कर कि वह कौन से कारक हैं जिन पर किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है यहाँ दिखाया गया चेत्र दोस्तों एक वस्तु का है जिसकी लंबाई L है अनुप्रस्ट काट का छेत्रफल ए है इसको हम लोग ऐसा समझ सकते हैं कि यह कुछ नहीं बलकि एक जिहां प्रतिरोध है तो इसका यह चोर प्रतिरोध का यह चोर मान लेजिए और इसका यह किनारा दाही में राइटगा की नारा आप यह चोर मान लेजिए और इस पूरे वस्तु के जो बीच का द्रव्यमान है वो आप ऐसे समझ सकते हैं कि वो इसको बतला रहा है तो देखते हैं कि यह लंबाई और इसका अनुप्रस्ट काट का छेतर फल और यह प्रतिरोध हत्ता क्या है और यह कैसे बदलेगी इस प्रतिरोध के मान को तो मैं आपको उपर-उपर से पहले एक वर बता देता हूँ कि प्रतिरोध जैसा आप सब लोग को पता है कि प्रतिरोध उस मान को कहते हैं जिस मान से कोई भी वस्तु अपने से होकर विद्युद्धार प्रवाहित होने में अवरोध पैदा करती अथाथ अगर प्रतिरोध जादा होगा तो अवरोध भी जादा होगा और अगर प्रतिरोध कम होगा तो अवरोध भी कम होगा तो देखते हैं इस प्रतिरोध को कैसे बदला जा सकता है इस लंबाई या फिर छेतरफल को बदलते है तो जो प्रतिरोध होता है दोस्तों वो अनुक्रमानुपाती होता है लंबाई के यहां मैंने गलती से छोटा वाला यल लिखती है मुझे बरा यल लिखना चाहिए कियां हमने बरे यल से दिखाया है तो जो प्रतिरोध है वो समानुपाती है अनुक्रमानुपाती है इसकी लंबाई के इसका क्या मतलब हुआ कि अगर आप इसकी लंबाई को बढ़ाते हैं तो इसका प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा आईए समझने की कुशिश करते हैं क्यों प्रतिरोध वो है जो जितने मान से वो अवरोध लगा रहा है तो अगर रास्ता ही छोटा है दोस्तों अगर करेंट को अगर विद्युधारा को इतना ही रास्ता तै करना होता तो वो यहां से आती और इसके अटम से इसके अंदर छुपे अनुमों से टकराते हुए जब इसको पास करती तो यहीं से निकल जाती पर आपने लंबाई बढ़ा दी, हमने हाँ लंबाई बढ़ा दी तो विद्युद्धारा को और टकराना परेगा, और मुसीवत का सामना करना परेगा तब जाकर के वो दूसरे अनुपस्त काटके से बाहर निकल पाएगी तो जैसे ही हमने लंबाई बढ़ाई, प्रतिरोध जो पैदा कर रहा था ये वस्तू, वो प्रतिरोध भी बढ़ गया इसलिए हमने यहा लिखा है कि जो प्रतिरोध होता है वो अनुक्रमानुपाति है आप बढ़ाएंगे लंबाई तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा आप घटाएंगे लंबाई तो प्रतिरोध भी घटेगा दूसरी बार में कहा गया दोस्तों कि जो प्रतिरोध है वो व्यूत क्रमानुपाती है इस अनुप्रस्त काटके छेत्रफल के अर्थात इस छेत्रफल के इसका मतलब कि अगर आप इस छेत्रफल को बढ़ा दें इतना करते हैं तो जी हां तो प्रतिरोध का मान भी घट जाएगा क्योंकि ये व्यूत क्रमानुपाती है आप एको बढ़ाते हैं तो आर्र अपने आप घटेगा क्योंकि पहले पूरे करेंट को पास होने के लिए इस वस्तु से पास होने के लिए बस इतनी सी जगह थी तो सब आपस में टकराते टकराते पास हो रहे थे पर जब आपने उस पूरे जगे को ही बढ़ा दिया तो सारा करेंट फैल जाएगा और आसानी से पास हो सकता है प्रतिरोध है वो समानुपाति है एक के जगह ही लिख दिया है और अगर हम मैं हर जगह ल कर देता हूं उचसे गलती हो गई थी तो अंत में आपको यह मिलेगा कि जो प्रतिरोध है वो समानुपाति है एक और जब मैं यहां से इस समानुपात का चिंड हटाया तो जब भी आप ऐसा करते हैं तो आप एक इस्थिरांक देते हैं और वो इस्थिरांक है दोस्तों रो इसे हम इस चीज को जिसे हमने ऐसा रो को प्रतिरोधक्ता कहते हैं और उस वस्तु के माटेरियल पर डिपेंड करता है यह जो वस्तु हम आपने यहां देख रहे हैं यह किस चीज का बना है यह प्रतिरोधक्ता उस पर निर्भर करती है इस रो को आनुपाथ प्रतिरोधक्ता बता रहा है और यह हर पदार्थ के लिए हर अलग-अलग वस्तु के लिए यह प्रतिरोधक्ता अलग-अलग होगी तो यह जो फॉर्मुलार हमें मिला है दोस्तों यह बहुत महत्वपूर्ण है R is equal to rho into L by A तो इसे हम याद रखेंगे और इस पर प्रश्न भी बनाएंगे आईए दोस्तों इस प्रश्न को बनाते हैं यह प्रश्न कहता है कि दियेगा पदार्थ के किसी L लंबाई तथा A मोटाई के तार का प्रतिरोध चारों है तो प्रतिरोध दिया है फिर कहता है कि इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई आधी कर दी गई है और मोटाई दुगनी कर दी गई है तो ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों की पदार्थ नहीं बदल रहा है वस्तु बदल रही है उसकी लंबाई बदल रही है उसकी मोटाई बदल रही है परन्तु पदार्थ नहीं बदल रहा है पदार्थ नहीं बदलने का क्या मतलब कि पहले भी अगर यह लोहे का होगा तो अभी भी यह लोहे का है अगर पहले अल्यूमिनियम का होगा तो अभी भी अल्यूमिनियम का है तो पदार्थ नहीं बदलने के कारण से जो प्रतिरोध हकता है वो दोनों ही जगह पर उतनी ही रहेगी चली इसको बनाते हैं ताकि ज्यादा समझ भाएं तो आपको दिया क्या है आपको प्रतिरोध की कामान दिया है जो की चारों के बराबर है तो पहले हम लेखते हैं कि R is equal to Rho into L by A जहां ये L इस L के बराबर है और ये A इस A के बराबर है और ये R जो की चारों दिया है जी तो आपको Rho into L by A is equal to 4 O इतना हमें बिल गया अभी इसकी दूसरे भाग प्याते हैं दूसरा भाग क्या कह रहा है दोस्तों कि इसी पदार्थ के किसी अन्यतार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई L बटे 2 और मोटाई 2 बटे 2 A है तो मान लीजिए कि उसकार जो ह है वो R2 है ऐसा मान लेते हैं कि उसका प्रतिरोध R2 है तो R2 के लिए सूत्र तो सहीं नहीं होगा जो कि रो गुने L बटे A है तो रो यहां वही रह गया दोस्तों पर इसकी लंबाई क्या हो गई L बटे 2 हो गई और इसकी मोटाई हो गई 2 A तो जब आप इसको लिखेंगे तो आप पाएंगे कि यह है रो गुने L बटे 4 A बिलकुल और जब आप इसमें देखेंगे तो आप पाएंगे कि रो गुने L बटे A और यहां भी रो गुने L बटे A उसी तरीके से है और रो गुने L बटे A का मान है 4 तो एक बटे 4 यह चार यहां एक बटे 4 आया गुने और रोग उन्य एलबटे एक का मान मैंने चार रखा जो की एक ओम के बराबर है अर्थात अगर आप तार की लंबाई को आधा और उसके छेतरफल को दुगना कर देते हैं तो उस तार का जो प्रतिरोध है वो चार गुना कम हो जाता है पहले देखिए प्रतिरोध था चार ओम और अब हो गया एक ओम तो चार गुना कम हो गया दोस्तों प्रतिरोध है ऐसे प्रश्ण आप अपनी पाठ़ पुस्तक से और भी देख करके बना सकते हैं आईए दोस्तों आप बेखते हैं कि प्रतिरोध को के निकाय का प्रतिरोध क्या होता है और इसे कैसे निकाल सकते है इसमें हम यह सीखेंगे कि प्रतिरोध को के समूह को जब अलग-अलग तरीके से एक दूसरे से जोड़ दिया जाए तो उसका प्रतिरोध जो उसका एक समायोजित प्रतिरोध जो बनेगा उसे कैसे निकालते हैं पर उसके पहले मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ चलिए एक प्रश्न को थोड़ा रोचक बनाते हैं यह जो लकीर मैंने ब्लू कलर में खीची है ब्लू रंग की लकीर खीची है आप इसे हाईवे समझे हाईवे अर्थाथ बहुत अच्छी सरक और यह जो लाल कलर से मैंने जो लकीर खीची है वो बुरी सरक है दोस्ति अर्थाथ थोरी देर अच्छी सरक फिर बुरी सरक फिर अच्छी सरक और फिर ओरंज कलर के लिए अर्थाथ फिर से थोरी बुरी सरक और फिर से अच्छी सरक तो आप मुझे यह बताईए कि इधर से बहुत सारी गारियां गुजरने की कोशिश करते हैं बहुत सारी गारिया क्या ऐसा मान लिजिए कि आप ही इधर से जा रहे हैं गुजर रहे हैं कार में बैठ कर मोटर साइकल पर बैठ कर साइकल पर बैठ कर तो जब आप highway पे जाते रहेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा क्यों क्योंकि highway बहुत ही अच्छी सड़क होती है उस पर cycle चलाने में, motorcycle चलाने में, car चलाने में कोई तकलीफ नहीं आती पर जैसे ही आप इस बुरी सड़क पे जाएंगे जो चिकनी नहीं है, जिस पे बहुत साड़े रोडे पत्थर गिरेव में हैं तब आपको इस सड़क से प्रतिरोध का सामना करना परेगा और आप इस पर गाड़ी अच्छे से नहीं चला सकते चाहे तो वो cycle हो या motorcycle हो या car पर जैसे ही आप फिर से अच्छी सड़क प्र आते हैं, आप फिर से गारी अच्छी है चलाएंगे और फिर बुरी सड़क प्रतिरोध का सामना करना पर एक और अप जो गारी फिर से ठोरी आपको परिशानी होगी चलाने में और हाईवे पर जाने के बाद फेरा अच्छे से गारी चला सकते हैं परन्तु यह सारी गारियां जो यहां से गुज्रेंगी इस सड़क से गुज्रेंगी वह हाईवे पे भी जितनी गारियां है इस खराब सड़क भी उतनी गारियां है फिर से इस हाईवे प अगर आपको पस एक ही रास्ता आप यह रास्ता कैसा भी हो आप इसको पार करेंगी तो इस रास्ते में कहीं अच्छा पिखारी गारी गई तो इसेयों कुंकि यहां पर चर्चा किया उससे मैं इस तरह से समझाता हूं कि यह जो हाइवे सड़क है वह एक चालक बहुत ही अच्छा चालक जैसे की वायर नॉर्मल सा वायर जिससे विद्युधारा प्रवाहिट होती है और यह जो बुरी सड़क है उससे हम कहेंगे एक रेजिस्टर रेजिस्टर क्योंकि रेजिस्टर इस एक बुरी सड़क है यह हमेशा अपने से जो करेंड जो विद्युधारा प्रवाहिट हो रही उसको रोकना चाहती है जैसे सड़क आपको गारी चलाने से रोक रही है और फिर यहां जो बुरी सड़क आई फिर प्रतिरोध वहां डाल लिया तो इस प्रतिवत का नाम मैं आरवन डालता हूं और यह जो गारिया जो यहां से बुजर रही है जो मैं आपको बताया उसको मैं करेंट का नाम दूए तो जब आप दो प्रतिरोधकों को इस तरह से जोडते हैं इस जोड को कहते हैं दोस्तों श्रेनी क्रम में विद्युद्धारा प्रवाहित होगी तो जितनी विद्युद्धारा आरवन से होके गुजरेगी पहले प्रतिरोध से होके गुजरेगी पूरी ही पूरी विद्युद्धारा को आरटू से होकर भी गुजरना परेगा क्यों क्योंकि उसके पास और दूसरा रास्ता है ही नहीं इस आपको A से B पे आना है आपको A से B पे आना है तो आपके पास एखी रास्ता है तो जब आप अच्छी सड़क है तब भी उतना ही करेंट बुरी सड़क है तब भी उतना ही करेंट फिर अच्छी सड़क है तब भी उतना ही करेंट और बुरी सड़क है तब भी उतना करेंट कोई फर्क नहीं परता है करेंट जो विद्युधारा है वो इस पूरे परिपत में एक समान ही कभी घटे या बढ़ेगी नहीं कि आईए अब एक दूसरा सेनारियों देखते हैं दूसरा केस देखते हैं कि क्या होता है दूसरे केस में मैं फिर से आपको हाईवे वाला ही वो दाहडन देता हूं एक अच्छा हाईवे यहां से यहां तकाता है परन्तु इस हाईवे से अब तीन अलग-अलग सड़के निकलती है एक ये भी एक खराब रास्ता है एक दो ये भी एक खराब रास्ता है और चलिए एक बैंग मिस दिखा देता हूं एक तीन यह भी एक खराब रास्ता और यह सारे रास्ते फिर से आ करके एक अच्छे से हाईवे में मिल जाते हैं ठीक है दोस्तों तो अब देखिए यह तीनों रास्ते खराब ही है दोस्तों रास्ता यह रास्ता यह रास्ते तीन रास्ते खराब तो यहां से जो गारियां आएंगी, मानलीजे कि आप यहां से जाना चाहते हैं, तो यहां से जो गारियां आएंगी, वो यहां करके यह देखेंगी, कि सबसे अच्छा रास्ता कौन सा है, जो सबसे अच्छा रास्ता रहेगा, उसमें से ज़्यादा ज़्यादा गारियां जा का कि यह जो लोगों की प्रवृति है वो ऐसी ही है कि जब तीन रास्ते होते है and लोग चुन ही लेते हैं अपना उसी तरह करेंट भी अपना राष्ता चुन लेगा तो इस रास्ते से होकर के बहुत सारी गारिया गुज़रेंगी और अगर यह रास्ता इन दोना के बीच में हैं कहीं तो इस रास्ते से होकर के थोरी इससे थोरी जादा और इससे थोरी कम गारिया गुज़रेंगी और फिर सारी गारियां आ करके इधर मिल जाएंगे यानि कि जितनी गारियां आपने इधर से भेजी थी इधर आपको मिल गए चलिए इस चीज को मैं इस तरह से आपको संधाने की कोशिश करता हूँ कि यह शुरुगात का जो हाईवे है वो एक चालक हूआ है उसके बाद तीन अलग-अलग मान के प्रतिरोध हमने लगा दिया है ठीक है और फिर यह बाहर निकलने वाला हाईवे तो देखिए इसका नाम दे दिया मैंने R1 इसका नाम दे दिया R2 इसका नाम मैंने दे दिया R3 अब समझे दोस्तों इस बात को कि जितनी गारिया यहां से आ रही हैं वो है current current यहाँ पहुचने के बाद देखेगा कि मेरे पास तो 3 रास्त हैं और 3 ही रास्तों में कोई भी रास्ता highway नहीं है highway अर्थात कोई भी रास्ता एक बहुत ही अच्छा चालक नहीं है जैसा यह wire होता है पर मैं कह दिये देता हूं कि i1 जोड i2 जोड i3 i के बराबर होगा हमेशा जितनी गारियां यहां से जा रही है वही तो बट रही है और i1 जोड i2 जोड i3 बराबर i है और i1 i2 i3 में ज़्यादा मान i1 का है या i2 का है या i3 का है यह किस बात पर निर्भर करता है दोस्तों क्यों क्योंकि R2 का प्रतिरोध कम है जैसे यहाँ पे इसमें प्रतिरोध कम था इस बीच वाली सड़क में तो सबसे ज़्यादा गारियाँ से जा रही थी जो जैसे प्रतिरोध R2 का सबसे कम होगा तो सबसे ज़्यादा current भी उससे जाएगा यह कुछ भी हो सकता है यह या r1 का आगरमान सबसे कम है तो सबस्जादा current रहें और फिर यह जोThere हैं वह अब तो करा इस हैं उतनी गारियां मिलेंगे उतनी विद्धारा का मान फिर से आपको मिल जायेगा तो इस सण्योजन को दोस्तों हम लोग कहते हैं पार्शुक्रम सण्योजसा पछला वाला श्र Elliot 레u Yum सब्सक्राइब कर दालने हो को हम सिर्इज कॉंबिनेशन भी कहते हैं दोस्तों दो प्रतिरोध मोंको सीलीज में लगाना और इसे हम लोग पैरलल में लगाना कहते हैं गयों क्योंकि यह पार्श्व क्रम भी कह तो यह चीजें आगे और दूसरे तरीकस देखेंगे पर मैंने आपको यह जो उदाहरन दिया हाईवे वाला अगर आप इसे हमेशा अपने दिमाग में रखते हैं तो आपको समझने में बहुत आसानी होगी कि जब प्रतिरोध का मान जादा है तो उससे पास होने वाला करेंट कम होगा कब जब वो पार्शुक्रम में संयोजित है पर यही चीज श्रेनी करम में नहीं थी श्रेनी करम में कुछ भी रहे प्रतिरोध का मान जितना करेंट जितना विद्युद्धारा एक प्रतिरोध से होके गुजर रही है तो नहीं विद्युद्धारा दूसरे प्रतिरोध से होके गुजरती क्योंकि वहाँ बस एक ही रा में बढ़ जायेगा यह देखते हुए किस रास्ते में किवना ना प्रति रास्ते में अगर प्रति रोट कम है तो ज़ादा करेंट जाएगा और तो जुद्झीन नहीं आपको मिलेगी तो current भी आपको नहीं मिलेगा इस प्रकार से दोस्तों श्रेनी क्रम में संयोजित तीन प्रतिरोधकों को इस तरह से दिखाया जा सकता है जो की 22 तरफ के चित्र में दिखाया गया है जबकि पार्श क्रम में संयोजित प्रतिरोधकों को इस तरह से दिखाया जा सकता है आप अंतर ऐसे देख सकते हैं शेनिक्रम और पार्स्ट्रम में कि हर एक प्रतिरोध दूसरे प्रतिरोध के एक छोड़ से जुड़ा है और किसी भी एक प्रतिरोध का फिर जो दूसरा से रहा हुआ वो अगले प्रतिरोध से जुड़ा है और हर प्रतिरोध का सिरा यहां पर जैसा R1, R2, R3 में दिखाया गया है कि हर प्रतिरोध का सिरा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है R1 का एक सिरा R2 से भी जुड़ा है जबकि R1 और R2 का एक सिरा R3 से भी जुड़ा है और इसी तरह दूसरा सेरा R1, R2 और R3 का एक दूसरे से जुड़ा हुआ है और यह सारे जुडाव बिंदूं बैटरी से जुड़े हुए है तो यह अंतर है श्रेनीक्रम और पार्सक्रम में हम श्रेनीक्रम को ऐसा भी बना सकते हैं चित्र पर दिखा सकते हैं और पार्स्ट्रम को इस तरह से भी डिखा सकता है इन दोनों चित्रों में कोई भी अंतर नहीं है दोस्तों क्योंकि इन्हें बस थोड़ा सा घुमा दिया गया है तो आप यहाँ जैसा देख रहे हैं R1, R2, R3 एक सीधी रेखा में आपको दिखाई दे रहा है पर दूसरे चित्र में R1, R2, R3 को सीधी रेखा में ना रखते हुए अलग-अलग जिखाई पर रखा गया है पर जब आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन दोनों चित्रों में कोई भी अंतर नहीं है क्यों कि देखिए R1 का एक सिरा बैटरी से जुड़ा है यहां भी R1 का एक सिरा बैटरी से जुड़ा है R1 का दूसरा सिरा दोस्तो R2 से जुड़ा है उपर के चित्र में और R1 का दूसरा सिरा R2 से जुड़ा है नीचे वाले चित्र में और इसी तरह आप आगे भी देख सकते हैं और आखरी सिरा R3 का फिर से बैटरी से जुर जाता है तो आप यह सम कह सकते हैं कि यह जो तारे हैं यह जो वायर है इसकी लंबाई क्या क्या कोई प्रभाव नहीं परेगा तो जी नहीं दोस्तों तारों को कितना भी छोटा वरा या बिंदु आकार का बनाया जा सकता है क्यूं क्यूंकि हम ऐसा मान करके किसी भी प्रश्न को हल करते हैं कि तारों का अपना कोई भी प्रतिरोध नहीं होता है तो आप इन्हें लंबा छोटा कितना भी वरा कर सकते हैं परन्तु ख्याव रहे क श्रेनिक्रम और पास्ट्रम का जो मूल भूत सन्रचना है वो ना बिग्रे आए अब श्रेनिक्रम में सहयोजित प्रतिरोधों को पुरा और विस्तरित तरीके से समझने की कोशिश करते हैं तो जैसा कि आपको पहले से पता है कि अगर तीन प्रतिरोधमों को श्रेनीक्रम में लगा दिया गया और एक बैटरी से जोड़ दिया गया तो एक विद्युधारा प्रवाहित होगी विद्युधारा हमेशा बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से अर्था धनात्मक्र सिरे से निकलती है तो यह आई विद्युधारा इस परिपत में प्रवाहित होगी और चूकि यह एक श्रेनीक्रम है इसलिए यहां से जितने विद्युधारा प्रवाहित हो रही है दोस्तों वही विद्युधारा R2 को भी चाएगी और वही विद्युधारा R3 को भी जाएगी क्यूंकि यहां पर प्रवाहित होने के लिए विद्युधारा को प्रवाहित होने के लिए और कोई दूसरा रास्ता है ही नहीं हर जगह पर चाहे वो रास्ता खराब हो या चाहे वो रास हमने बना दिया अब अगर ओम का नियम याद करेंगे दोस्तों तो आपको याद आएगा कि किसी भी प्रतिरोध के दोनों सिरों के बीच का विववानतर अर्थात अगर हम इसको भीवन से बोले विववानतर कितने के बराबर होता है दोस्तों किया आपको याद है G को बराबर होता है I गुना R अर्थात विद्धारा गुने उसका प्रतिरोध का मान V इक्वल टू IR यह ओम का नियम है दोस्तों जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा है उसी तरह अगर आप R2 के लिए निकालेंगे तो V2 मैं इसको दूसरे रंग सबराने कुछ करता हूं तो V2 आप पाएंगे आई क्योंकि उतनी ही विद्धारा प्रवाहित हो रही है इंटू R2 और अगर आप तीसरे R3 के लिए बनाना चाहते हैं तो आप बनाएंगे V3 is equal to I into R3 तो आप हमने क्या किया है कि चुकि हमें पता है कि विद्धारा समान प्रवाहित हो रही है तीनों कतिरोधों से इसलिए हम आई यहां भी आई यहां भी और आई यहां भी ले करके जितना भी विववांतर होगा V1, V2 और V3 जो कि हमने R1, R2 और R3 के दोनों सिरों के बीच का विववांतर माना है क्रम शर्म तो हम ऐसा लिख सकते हैं अब दोस्तों हमें एक सूत्र लिखना है और यह बहुत ही आसान सूत्र होगा दोस्तों क्यों क्योंकि यह जो विद्युत धारा प्रवाहित होने के कारण जो विववांतर बन रहा है R1, R2, R3 के दोनों सिरों के बीच में अगर हम इन विववांतरों को जोड़ दें तो वो विववांतर कुछ नहीं बलकि भी के बराबर होगा क्यों क्योंकि यह बैटरी ही है जो इन सब को विववांतर दे रही है तो अगर इन सब का विववांतर आप जोड़ दें तो वो भी के बराबर होगा इसका भी एक नियम है दोस्तों पर आपको उस नियम के नाम से इस कख्षा में पढ़ाई नहीं करें उसे कहते हैं क्रिशॉप्स का नियम और इसे यहाँ पर जो मैं प्रयोग में ला रहा हूँ उसके कहते हैं क्रिशॉप्स वोल्टेज लो अर्थात क्रिशॉप्स के विवांतर का नियम पर आपको उजना ध्यान दिने की जरूरत नहीं है अभी अभी अगर इतना भी समझ गए कि इन विभवांतरों का योग इस बैटरी के वोल्टेज के बराबर होगा तो काफी है तो हम क्या लिखेंगे दोस्तों V is equal to V1 plus V2 plus V3 बहुत अच्छा देन उसके बाद क्या कर सकते हैं V equal to V1 के जगह हम I गुणे R1 V2 के जगह I गुणे R2 और V3 के जगह I गुणे R3 लिख सकते हैं और V is equal to अगर I को आप समय से बाहर निकालने तो यह आएगा R1 जोड R2 जोड R3 सही है दोस्तों यहां तक आप समझ गए अब देखी दोस्तों मेरा मकसद यह है कि मुझे R1, R2, R3 इन सब के बारे में बताना है आपको कि जब आप इन तीनों को जोड देते हैं तो इसका जो एक collective जो एक समुच रूप से जो प्रभाव परता है circuit पे इस परिपत पे वो कितना होगा तो उसके लिए मैं आप यहां एक दूसरा चित्र बनाने जा रहा हूँ गौर्च देखीगा दोस्तों मैं ऐसा मान रहा हूँ कि इस R1, R2, R3 तीन अलग-अलग प्रतिरोधों के बदले अगर मैं एक ही प्रतिरोध बनाऊं और इस प्रतिरोध का मान इतना हो कि इन तीनों के बदले वो वहाँ पर आ जाए तीनों के बदले वहाँ पर आने का क्या मतलब है कि आप इन तीन प्रतिरोधों को ना लगाए बलकि एक प्रतिरोध को भी लगाए तो इस पूरे परिपत में कोई भी नुक्सान नहीं होगा जैसे विद्युधारा पहले प्रवाहित हो रही थी वैसे ही विद्युधारा प्रवाहित हो रही थी इसका नाम हम दे देते हैं R तो और R के आगे मैं EQ लगा रहा हूं दोस्तों EQ मतलब equivalent equivalent मतलब समरूप एक तरह से तो यह R equivalent जो रेजिस्टर है वो समरूप है इस R1, R2 और R3 के यानि कि आप तीन प्रतिरोजना लगाएं अगर इस R equivalent को भी यहाँ पर इस परिपत में डाल दें तो current उतना ही प्रवाहित होगा अब मुझे इस R equivalent और R1, R2, R3 में एक संबंध हस्तावित करना है और उसके पहले मैं circuit पूरा कर देता हूँ यहाँ पर battery है और इसका दूसरा सिरा R equivalent के दूसरे सिरे से जुड़ा है तो आप जैसा यह देख रहे हैं यह जो battery है दोस्तों वो battery यहाँ पर आ गई और इन तीन के बदले मैंने यहाँ पर एक R equivalent बनाया है चलिए तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि यह R equivalent ऐसा है कि जितना विद्धारा जितनी विद्धारा पहले प्रवाहित हो रही थी उतनी विद्धारा अभी प्रवाहित होगी और यह voltage भी है तो जब इसके लिए आप ओम का नियम लिखेंगे दोस्तों तो क्या लिख सकते हैं हम लोग बताईए ओम का नियम यहां लिख सकते हम लोग वी इस इक्वल टू आई गुने और एक्यूवैलेंट है मैं सही लिख रहा हूं ना जी बेलकुल सही लिख रहा हूं अब देखिए अब मैं आपसे बस एक चीज अब देखेंगे तो दोनों का बाय हात की जो चीज है अर्थात यह वोल्टेज जो है दोनों में तो बराबर है अर्थात हम लोग एक्वेशन 1 is equal to equation 2 लिख सकते हैं अगर आप कटाना चाहें तो ये आई, आई कट जाएगा और आपको क्या मिलेगा दोस्तों ये बहुत ही महतलपूर्ण सूत्र हमें मिला R equivalent is equal to R1 plus R2 plus R3 अर्थात सीरीज में जुरेगवे प्रतिरोधों का अगर आप समुच्च मान निकालना चाहें तो आप सारे प्रतिरोधों के मान को जोड़ दें और जितना मान आपको मिले उतने मान का एक बस एक ही प्रतिरोध अगर आप उस परिपत में लगा दें तब भी पूरे परिपत को कोई नुकसान नहीं होगा बलकि दोनों परिपत एक ही तरीके से काम करेंगे तो यह जो पहला सूत्र हमें मिला है दोस्तों यह श्रीनी क्रम के लिए है और एक्वेलेंट इक्वल टू आरवन प्लस आरटू प्लस आरट्री इसी तरह हम लोग पार्श क्रम के लिए निकालने की कोशिश करते हैं अगर आप चाहे तो इस वीडियो को यहाँ पर रोक करके खुद से एक बार कोशिश कर सकता है कि पार्श क्रम में इस चीज को कैसे ला जाए मैं आगे चलता हूँ तब तक आईए अब पार्श क्रम में संयोजित प्रतिरोधकों को देखते हैं तो यहाँ इस बैटरी से यह तीन प्रतिरोधक R1, R2 और R3 जुड़े हुए हैं तो आप लोगों को पता है कि जब यहाँ से आई विद्युद्धारा प्रवाहित होगी तो यहाँ आने के बाद विद्युद्धारा तीन अलग अलग भागों में बट जाएगी तो ऐसा मानते हैं इसमें I1, इसमें I2 और इसमें I3 और यह विद्युद्धारा का बटना किस आधार पे होगा दोस्तों किस प्रतिरोध में ज़्यादा विद्युद्धारा जानी चाहिए जिसके प्रतिरोध का मान कम है क्यों क्योंकि वो एक अच्छी सड़क मानी जाएगी तो अच्छी सड़कों से ज़्यादा गारिया हो करके गुजरती है तो R1 से अगर यह I1 जा रहा है तो I1 इधर भी आ जाएगा R2 से I2 जा रहा है तो I2 उसके जूसरी स्तिरत पर आ जाएगा और R3 से होता हुआ I3 यहाँ जाएगा और फिर इस जगह पर आके तीनों मिल जाएगे और इस परिपत को पूरा करने के लिए फिर I1 प्लस I2 प्लस I3 जुड़के I1 जाएगे जो की बैटरी में मिल जाएगी जितनी बैटरी से निकले थी उतनी बैटरी के पास पहुँच गई तो श्रेनी क्रम से पार्ष्टरम अलग इस अंदाज में हो गया कि श्रेनी क्रम में समान विद्युधारा हर प्रतिरोध से होकर के गुजरती है जबकि पास्टरम में विद्युधारा हर प्रतिरोध से अलग-अलग गुजरती है और यह किस पर निर्भर करता है यह निर्भर करता है R1, R2, R3 के मान के उपर पर यहाँ एक जो समान रहने वाली बात है वो यह है दोस्तों कि अगर आप R1 पर ध्यान के इंद्रित करें तो आप देखेंगे कि R1 का दोनों सिरा बैटरी के दोनों सिरों से जुड़ा हुआ है अर्थात इसका सीधा मतलब यह है कि R1 के दोनों सिरों के बीच का विवानतर इस बैटरी के दोनों सिरों के बीच के विवानतर के बरावर होगा अर्थात इस बैटरी का मान अगर भी है तो R1 के दोनों सिरों के बीच का विवानतर भी भी ही होगा और उसी तरह R2 पे भी अगर आप ध्यान के इंद्रित करें तो R2 का भी दोनों सिरा वो V अर्थात बैटरी से ही जुड़ा हुआ है तो R2 के दोनों सिरों के बीच का विवानतर भी V ही होगा और इसी तरह R3 पर भी अगर आप देखें तो R3 भी उसी बैटरी से जुड़ा हुआ है तो R3 के दोनों सिरों के बीच का विवानतर भी V ही ही होगा तो पार्षक्रम में करेंड तो अलग-अलग होता है विद्धारा तो हर प्रतिरोध से अलग-अलग होती है दोस्तों परन्तु जो voltage होता है जो विवानतर होता है हर प्रतिरोध के दोनों सिरों के बीच का वो बराबर होता है वी के तो यहां अगर ये V है तो R1, R2 और R3 के दोनों सिरों के बीच का विवानतर भी V होगा तो चलिए हम ऐसा करते हैं कि एक और मैं चित्र बनाता हूं जैसा कि पिछली बर बनाया था और इसका नाम देता हूं R-Equivalent और इसको मैं बैटरी से जोड़ देता हूं R-Equivalent का क्या मतलब है दोस्तों R-Equivalent का मतलब है कि एक ऐसा प्रतिरोध जिसे अगर आप इन तीनों प्रतिरोधों के बदले में लगा दें अर्थात इन दोनों सिरों के बीच में अगर आप R-Equivalent लगा दें तो इस करेंट का मान नहीं बदलेगा वो आई ही रह जाएगा तो ऐसा प्रतिरोध हमें खोजना है अर्थात R1, R2, R3 के बदले में ऐसा एक प्रतिरोध कितने मान का लगा दों वो मुझे धूनना है तो चलिए शुरू हो जाते हैं फिर से तो मैं जब इसका सूत्र बनानने की कोशिश करूँगा तो मैं यहाँ क्या लिखोंगा दोस्त से जितनी गारियां गुजर रही हैं और यहां तीन रास्ते हैं तो इन तीन रास्तों में जितनी गारिया गई वो उन गारियों को अगर जोर दें तो आपको कुल गारियों की संख्या मिल जाएगी उसी तरह यहां इस परिपत में इस बिंदू पर जितनी करेंट आएगा व इस तरह से जो मैंने सूत्र लिखा है, इस सूत्र को क्रिचॉप्स करेंट लॉब कहते हैं, जिसके हो हिंदी में क्रिचॉप्स के विद्युधारा का नियम कहा जा सकता है, पर वो आपको इस कक्षा में नहीं पढ़ना, वो आपको आगे की कक्षा में पढ़ना होगा, तो उस I1 को लिखना चाहें दोस्तों, I1 अर्थात R1 से प्रवाहित होने वाले current को लिखना चाहें, तो आप क्या लिखेंगे, ओम का नियम का फिर से प्रियोग करते हैं, ओम का नियम क्या कहता है, V is equal to I into R, तो I is equal to V by R, तो I1 के बदले हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, V by R1, और य V by R2, देखिए यहां भी voltage वही है, यहां भी voltage वही है क्यों क्योंकि R1, R2 दोनों के सिरों के बीच का विवानतर V ही है, और उसी तरह जोड V by R3, जी बिलकुल, तो यह मैंने दाय हात के चीजों को अच्छे से लिख लिया, पर अगर मैं बाय हात की चीजों को लिखना चाह हूं, तो यहां से भी वही खुजर रहा है, जो यहां से खुजर रहा है, तो इस I को मैं इस नीचे वाले चितर से लिखने की कोशिश करूंगा, तो I के बदले मैं लिख रहा हूं दोस्तों, V upon R equivalent, कोई दिक्कत? मुझे तो नहीं लगता, जी बिलकुल, तो जब आप इसको V दोनों किनारों से दोनों तरफ इस बढ़ाबर चिन के दोनों तरफ से अगर आप हटा करके कटाना चाहें, तो आसानी से कटा सकते हैं, और आप पाएंगे फिर 1 बटे R equivalent is equal to 1 बटे R1, जो और 1 बटे R2, जो और 1 बटे R3 तो यह जो सूत्र मिला हमें दोस्तों, यह पार्षक्रम में सन्योजित प्रतिरोधकों का प्रतिरोधकों के लिए एक बहुत ही महत्पून सूत्र है, और R1, R2, R3 पे हम रुख, ना तो मुझे हमें नहीं चाहिए, अगर यहाँ चार ऐसे चार प्रतिरोध अगर पार्षक् तो यह दोनों जो सूत्र हमने अभी देखे, श्रीनिक्रम और पास्ट्रम में वह आपको याद रखने होंगे दोस्तों, क्योंकि यह बहुत ही जडूरी है किसी भी प्रश्न को हल करने के लिए, और यह दस्वी कक्षा में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग भी है जो देखा था, R equivalent कितने के बराबर था, आपको बस R1 प्लस R2 प्लस R3 को जोड़ देना था, और अगर वहाँ भी N resistor रहते हैं, 5 resistor रहते हैं, 10 resistor रहते हैं, तो R1 प्लस R2 प्लस R3 प्लस R4 प्लस R5 उसी तरह करते करते, जितने प्रतिरोध हैं, आप उतने प्रतिरोधों को जोड हो थे, जबकि पारश्क्रम में वो बदल गया सूत्र, और वो क्या हो गया, एक बटे R equivalent is equal to 1 बटे R1, जोर एक बटे R2, जोर एक बटे R3 और इसी तरह आगे भी, तो इन दोनों सूत्रों को आपको समझना है और याद भी रखना है, आईए दोस्तों कुछ प्रश्न बनात हैं, किसी अज्यात प्रतिरोध के प्रतिरोधक के सिरों से 12 वोल्ट की बैटरी को सयोजित करने पर परिपत में 2.5 मिली एंपियर विद्युधारा प्रवाहित होती है, तो प्रतिरोध का प्रतिरोधधक परिकलित कीजी, तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि हमें क्या दिय है हमें वोल्टेज की वैल्यू दी है 12 वोल्ट और फिर करेंट दिया है 2.5 मिली एंपियर तो जब भी ऐसा दे दोस्तों आपको आप मिली, माइक्रो ऐसा कुछ भी तो उसे बदल लें, 2.5 मिली एंपियर को हम लोग लिख सकते हैं, 2.5 को ने 10 पर पावर माइनस 3 एंपियर मिली एंपियर तो मैं एक चित्र बना देता हूं ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो, कहता है कि एक प्रतिरोध है, जिसे 12 वोल्ट की बैटरी के सिरों के बीच में जोड दिया गया है, तो यह 12 वोल्ट दिया है, इससे यह हमें निकालना है दोस्तों, यह आर हमें न निकालना है और इससे जितने विद्यधारा प्रवाहित हो रही है, वो दिया है, जो कि है 2.5 मिली एंपियर और यह V is equal to 12 वोल्ट जो कि हमें आर निकालना है, तो बहुत ही सिंपल सवाल है दोस्तों, क्यों क्योंकि इसमें सीधे सीधे ओम का नियम अगर हम लगा दें तो प 2.5 गुने 10 पे पावर माइनस 3 इसको अगर जब आप सो बनाएंगे तो आप पाएंगे यह है 12,000 बटे 2.5 तो आप कितना पाएंगे दोस्तों, आप निकाल सकते हैं, आप पाएंगे 4,800 ओम जिसे हम लोग 4.8 किलो ओम ही लिख सकते हैं, किलो अर्थात 10 पे पावर 3 माइनस 3 नहीं 10 पे पावर 3, माइनस 3 कहते हैं मीली को, तो इतने 4.8 किलो ओम का अगर आप यहाँ पर प्रतिरूद लगाते हैं, तभी इस परिपत से 2.5 मिली अम्पिर दिधार प्रवाहित होगी, जो कि हमने ओम के नियम से समझा और बनाया, तो कुछ और प्रशन देखते है कि 6 ओम के 3 प्रतिरोधों को किस प्रकार संयोजित करेंगे, कि प्राप्त संयोजन का प्रतिरोध 9 ओम अथवा 4 ओम हो, तो हमें 3 6 ओम, 6 ओम और 6 ओम के 3 ऐसे प्रतिरोध दिए गये हैं, और प्रशन हमें यह, प्रशन हमसे यह पूछ रहा है दोस्तों कि इन 3 प्रतिरोधों को आप किस तरह जोड़ेंगे आपस में, कि इनका जो समानांतर प्रतिरोध है, वो एक बार 9 ओम आ जाए, और फिर किसी दूसरे तरीके से जोड़ें, तो 4 ओम भी आ जाए, आप खुझ से भी इस वीडियो को यहाँ थोरी देर के लिए रोग करके सोच सकते हैं कि कैसा बनाया जाए, मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, चलिए मान लीजिए कि अगर आपने इन प्रतिरोधकों को पहले श्रेनी क्रम में जोड़ दिया, तो क्या होगा, तो यह है छे ओम, यह है छे ओम, और यह है छे ओम, तो श्रेनी क्रम में क्या होता है दोस्तों, श्रेनी क्रम में जब आप तीन प्रतिरोधकों को जोड़ते हैं, तो उनका समुझे प्रतिरोध कितना आता है, सबकी योग के बराबर छे जोर छे जोर छे अर्थात, अठरह ओम, तो आपको एक अठरह ओम का प्रतिरोध मिलेग छे ओम, छे ओम, और छे ओम, सब का जो मान है प्रतिरोधों का वो छे ओम है, तो पार्ष्क्रम में जब आप निकालेंगे, तो क्या होता था दोस्तों, 1 एक बटे, जोर 1बाए 6, जोर 1बाए 6, जोर 1बाए 6 इस इक्वल टो, अर्थात, जब आप निकालेंगे, तो आर एक साथ पैरलल में, नाहीं पार्ष्ट्रम अब तो कुछ और करना परेगा तो अगर हमने ऐसा बनाया अब देखी गवर से देखिए एक च्छेओं को दूसरे च्छेओं के साथ पार्ष्ट्रम में लगा दिया और इन दोनों के पार्ष्ट्रम के संयोजन को एक आखरी बच्चे हुए छेओं के साथ श्रेनी क्रम में लगा दिया तो आप सोचिए क्या होगा ये दोनों छेओं जो पार्ष्क्रम में है इनका अपना एक समनांतर प्रतिरोध होगा जो की इस छेओं के साथ सीरीज में अर्थाथ श्रेनी क्रम में होगा तो जब आप इन दोनों पार्ष क्रम संयूजन का प्रतिफल निकालने की कोशिश करेंगे तो आप बता सकते हैं कितना आएगा एक बटे छे जोर एक बटे छे इस एक्वल डू एक बटे तीन अर्थात ये तो एक बटे आर एक्वेलेंट थे दोस्तों तो आर एक्वेलेंट कितना मिल गया जी हां तीन ओम तो अर्थात ये जो हरे रंग में जो आपको प्रतिरोध दिखा है वह तीन ओम के बरावर है अब जब इन दोनों प्रतिरोधों को आप जोड़ेंगे तो यह तो श्रेनी क्रम में हैं तो फाइनल जो आपको आर एक्वेलेंट मिलेगा वह कितना मिल रहा है दोस्तों प्रतिरोधों को इस तरह से अगर आप संयों जित कर देंगे तो आपको नौ ओम मिल जाएगा जी मैं इसको एक पर साफ से बना देता हूं ताकि आपको समझ में आजाए मैंने क्या किया है कि एक छेओं और दूसरे छेओं के प्रतिरोध को पार्ष्रम में लगाया है और इसके साथ एक तीसरे छेओं को श्रेनी क्रम में डाल दिया है तो इनका जो प्रतिफल होगा इस छेओं के साथ सिरीज में होगा और वो दोनों मिल करके नौ ओम आपको प्रतिफल देंगे तो अब चलिए आप चारों के लिए सोचते हैं कि चारों के लिए क्या होगा चारों हम कैसे पास सकते हैं तो फिर से आपके पास कितने हैं आपके पास तीन ऐसे छे ओम के प्रतिरोद हैं, छे ओम, छे ओम, आपको इन्हें जोड़ना है, तो अब बता सकते हैं दोस्तों कैसे जोड़ेंगे, मैं यहाँ आपको करके दिखा देता हूं, एक छे ओम और दूसरे छे ओम को सिरीज में डाल दिजे, और तीसरे छे ओम को इन दोनों के साथ पैरल तो देखिए मैं क्या कर रहा हूं, मैं इन दो छे ओम के प्रतिरोध को के प्रतिफल को इस छे ओम के प्रतिरोध के साथ पार्ष्ट्रम में लगा रहा हूं, और थाथ, आपको क्या करना परेगा, पहले इन दोनों का प्रतिफल यहाँ लिख लेना परेगा, तो दो छे ओम क के प्रतिरोध को सीरीज में लगाने पर 12 ओम का प्रतिफल मिलेगा जो की इस 6 ओम के प्रतिरोध के साथ पॉर्ष ट्रम है दोस्तों तो अब आपके पास एक 12 ओ लोड का प्रतिरोध है और Smart कि पॉर्फ दोनों का eq बट्टे डॉर्न केसे निलगे कीज़लों हैं दोस्तों कि आपको सबसलिब है त toxins देजिए तीन लोग उपर नीचे दो से नग्या चाहिए ताकि जोनों के बट्टे के नीचे का जो भाग सो जया और भेंस को कर के दोड़ करने में असानी करने गुछ इससे लिए ये भी कर सकते हैं आप किसी भी तरह से चाहें निकाल लें यह तरीका है तो 3 बटे 12 आर्थाथ जब आप और रेक्योवैलेंट निकालेंगे तो 12 बटे 3 जो कि बराबर होता है 4 अर्थाथ इन दोनों सिरों के बीच में जो आपको प्रतिरोध का मान मिलेगा वो इन 12 ओम और 6 ओम के प्रतिफल के बराबर होगा और वो है चारों जो की हमारे प्रशन ने पूछा था तो 9 ओम लेने के लिए हमने 2 प्रतिरोधकों को सीरीज में लगाया नहीं, सीरीज में कब लगाया जब हमें चारों चाहिए था और 2 सीरीज के साथ तीसरे प्रतिरोध को परलल में लगा दिया था, पार्श्रीज में लगा दिया जबकि 9 ओम चाहिए था तब हमने क्या किया था दोस्तों जी बिल्कुल सही, 9 ओम के लिए हमने 2 को पहले परललल में डाला था पहले पार्ष्ट्रम में डाला था और फिर तीसरे छेवग को उसके साथ सीरीज में डाल दिया था इस तरह के प्रश्ण आप अपनी पाठी पुस्तक से देख करके बना सकते हैं यह बस मैंने एक उदाहरण के तौर पर आपको दिखाया है एक छोटे से ट्रिक के साथ मैं इस कक्षा को यहीं समाप्त करना चाहता हूं और वो ट्रिक एक सोचने का तरीका है दोस्तों तो हमें पता है कि जब कोई भी प्रतिरोध शेनी क्रम में होता है तो जो हम समरूब प्रतिरोध लिखते हैं वो आरवन जोर आरटू जोर जितने भ ही उसमें प्रतिरोध होंगे और अन तक उसका सीधा सीधा योग होता है यह निकालना बहुत ही आसान है कि यह सीधा योग है पर जब पार्शक्रम में बहुत सारे प्रतिरोधों को लगा दिया जाए तो इसका जो सूत्र है वो थोरा सा कठिन है एक बटे आर एक्युवाइ यहां पर बात कर रहा हूं इस पार्शक्रम में संयोजन के साथ कि यह एक जगह प्यांके बहुत आसान हो जाता है और अगर माल लिजे कि दो प्रतिरोध आपस में पार्ष्ट्रम में जुरे हैं और अगर इनका दोनों का प्रतिरोध है प्रतिरोध का मान है वो दसों या फिर दसों हो दोनों का प्रतिरोध समान हो तो आपको यह जो सूत्र है वो उसमें लिख करके मान निकालने ज़रूत नहीं है बलकि आप सीधा सीधा 10 बटे 2 अर्थात 5 ओम लिख सकते हैं अगर इसका मान 10 ना हो करके आर ओम होता मैं इसको अब एक बहुत ही जेनरल तरीके से बताने कुशिश कर रहा हूं जो इसका वह आरोम होता अगर दोनों का मान समान होता तो क्या हो जाता दोस्तों तो आर बटे दो ओम जो इसके समरूप इसको प्रतिरोध कामाना ता वो आर्बटें तो माता उसी तरह आप इसको तीन प्रतिरोध के साथ भी समझ सकते हैं यह जाए आरोम ईद्या, आर ओम और आरोम के तीन प्रतिरोध लगे होते तो इसका जो फिर्गस्ट, ऑर इक beiden वह वह साथ आरों दोस्टों बराबर हो प्रतिरोध के लगा दें तो वो इन तीन प्रतिरोध को के सम्रूप हो जाएगा सम्रूप अब रोध पैदा करेगा तो मैं तीन और यहां उपर मैंने दो लगाया है वो दरसल आ कहां से रहा है दोस्तों वह आ रहा है नंबर प्रतिरोधों से कितने संख्या में प्रतिरोध लगाए गया है तो यहां कुल प्रतिरोधों की संख्या दो थी तो हमने दो से उसको बाट दिया यहां कुल प्रतिरोधों की संख्या तीन थी तो हमने तीन से बाट दिया अगर इसी तरह एन संख्या हो प्रतिरोधों की इस तरह एक दो ती इस तरह करते करते एन तो यह हम क्या लिखेंगे दोस्तों एन लिखते हैं तो यह एक आसान हो जाता है थोड़ा समझने के लिए तो आप समझने का तरीका इसा रख सकते हैं कब और यह कब वैद है जब प्रतिरोधों का मान पारश्क्रम में एक समान की, नहीं तो आपको इस सूत्र से जाना पढ़ेगा, पर अगर आप इस सूत्र को बस दो प्रतीरोधु के लिए लिखते हैं, तो 1 इक बटे है R equivalent is equal to R1 गुने R2 बटे R1 प्लस R2 तो आप इस सूत्र को भी इसी तरह से याद कर सकते हैं कि जब दो पार्ष्ट्रम में प्रतिरोज लगे हों तो उसका समरूप प्रतिरोज आरवन गुने R2 बटे R1 जोर R2 होता है तो खेर ये सब चीजें आप जब अपनी कक्षा की किताब से पढ़ेंगे तो आपको और अधिक समझ में आने लगें पर इस कक्षा में इतना ही अगली कक्षा में हम देखेंगे विद्योधारा के तापिय प्रभाव एवं शक्ति के बारे में तक तक के लिए धन्यवाद